Hello magical minds, welcome to Educogravity study channel. आज का सेशन है INDIAN POLITY का COMPANY RULE 1773 का PITT INDIA ACT OF 1784 जो कि बना था। ये थर्ड इंपॉर्टेंट एक्ट था जो कि पास किया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, जिसे हम PITT INDIA ACT OF 1784 कहते हैं। ये ACT OF SETTLEMENT के बाद आया था, यानी कि AMENDINGACT OF 1781 के बाद आया था। इसके कुछ फीचर्स हैं। इसे हम PITT INDIA ACT OF 1784 कहते हैं क्योंकि ये जो, अ, ब्रिटेन में जो प्राइम मिनिस्टर थे विलियम पिट 1784 में, उन्होंने इस एक्ट को बना के पास किया था, तो इसी से इसे पिट इंडिया एक्ट भी कहा जाता है। तो चलिए इसके कुछ फीचर्स को देखते हैं। देखिए ये थोड़ा डिटेल में है। इससे पहले इसमें तीन इंपॉर्टेंट आपके, अ, प्रोविजंस दिए बनाए गए थे। किसके द्वारा? East India, uh, sorry British government के द्वारा पिट इंडिया एक्ट के रूप में। पहला था कि कॉमर्शियल और पॉलिटिकल फंक्शन जो काम थे कंपनी के, उसको इन्होंने अलग कर दिया, तो ये पॉइंट थी। दूसरा पॉइंट ये था कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो थे वो सिर्फ कॉमर्स के काम को संभालेंगे। फिर इसके साथ एक और न्यू बॉडी बनाई गई जिसका नाम था बोर्ड ऑफ कंट्रोल। उनके हाथ में ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम दिया गया था, वो था कि जो भी इंडिया में पॉलिटिकल अफेयर्स है उसको वो देखें। तो इस तरह से इस एक्ट के ज़रिए इंडिया में डबल गवर्नमेंट की स्थापना की गई। ठीक, फिर इन्होंने बोर्ड ऑफ कंट्रोल को ये ताकत एम्पावर्ड किया गया कि ये सुपरवाइज करेंगे और डायरेक्ट जो भी डायरेक्ट ऑपरेशन है किस चीज़ के, सिविल और मिलिट्री के और रिवेन्यू के, जो भी ब्रिटिश पोसेशन के अंडर में है उसको ये डायरेक्ट कंट्रोल करेंगे। ठीक, तो ये जो एक्ट है वो दो चीज़ों से, अ, सिग्निफिकेंट है, मतलब इम्पोर्टेंट है। दो रीज़न है इसके। पहला कि कंपनी जो टेरिटरी थी इंडिया में वो क्या कहलाने लगी, ब्रिटिश पोसेशन। मतलब कि जिन जिन हिस्सों पे, जिन जिन ज़मीन पे, जिन भी राज्यों पे ब्रिटेन का, अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, अ, सुप्रीमो हो गया था, मतलब उन्होंने जो, अ, राज के जो हिस्से को अपने अंडर में कर लिया था उसे ब्रिटिश पोसेशन कहा जाने लगा। और सेकंड जो था, दूसरा था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो था उसे सुप्रीम कंट्रोल मिल गया कंपनी के लिए कि वो इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन और अफेयर्स हैं ईस्ट इंडिया कंपनी का इंडिया में, उसो, उसे पूरी तरह से कंट्रोल करे। ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट थे। चलिए इसी को थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। देखिए, जो PITT INDIA ACT OF 1784 है वो लैंडमार्क पीस ऑफ लेजिस्लेशन है, क्योंकि इसके जरिए अब ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, डायरेक्ट कंट्रोल कर दिया ईस्ट इंडिया कंपनी के एडमिनिस्ट्रेशन को इंडिया में। और कहा जाता है कि यहीं से ब्रिटिश राज का असली ताकत, मतलब ज़्यादा ताकत होना स्टार्ट हुआ in perspective of Indian हिस्ट्री। चलिए फीचर में ये है, देखिए अब कुछ इंपॉर्टेंट फीचर है, जैसे मैंने आपको बताया कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल को इस्टेब्लिश किया गया एडमिनिस्ट्रेशन देखने के लिए, ये एक पॉइंट हो गया। कॉमर्शियल्स के लिए आपका अलग था, अब नया बोर्ड ऑफ कंट्रोल इस्टेब्लिश कर लिया गया कि यही लोग पॉलिटिकल और सिविल और रिवेन्यू मैटर्स को देखेंगे। फिर उसके बाद आया कि आपका जो एक्ट है वो क्रिएटेड की क्या हुआ, जैसे मैंने आपको बताया कि जो पॉलिटिकल हो और कमर्शियल है दो चीज़ों को अलग कर दिया गया और दो डुअल गवर्नमेंट जिसे कहते हैं उस चीज़ की पूरी तरह से इस्टेब्लिशमेंट हुई। With the company responsible of the day-to-day administration and the board of control having the ultimate authority. जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के हाथ में अब पूरी तरह से ताकत आ गई कि वो इंडिया में जितने भी सिविल हैं, मिलिट्री हैं और रिवेन्यू मैटर्स हैं उनको अपने डायरेक्ट कंट्रोल में देख रेख करेगा। वो उसके अब डायरेक्ट कंट्रोल में होगी, जो भी अथॉरिटी कहेगा वो उन्हें उसके अंडर में जो काम कर रहे हैं उन्हें करना पड़ेगा। जिसमें इसमें कुछ रिफॉर्म्स किए गए, जैसे कि सती जो प्रथा थी उसको एबॉलिश किया गया। देखिए यहाँ पे सती, पहले सती ऐसे लिखा जाता था, लेकिन अब एस ए टी आई लिखते हैं सती को, ठीक। तो सती प्रथा को एबॉलिश किया गया। कंपनी एडमिनिस्ट्रेशन का जो काम करने का तरीका था, इफिशियंसी को और ज़्यादा अच्छे से अच्छा किया गया। इन सबको अच्छे से अच्छे करना और जितने भी डिवीजन बनाना का सिर्फ एक ही मोटिव था कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्रिटिश राज को रिवेन्यू जनरेट करके दिया गया, दिया जाए और ईस्ट इंडिया कंपनी हो या वो अब जो पूरी तरह से एक एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन के रूप में बदल गई, एक छोटे से ट्रेडिंग कंपनी से ज़्यादा अब वो लोगों पे क्या कहते हैं पूरी तरह से उसने अपना पावर सत्ता स्थापित कर दिया यहाँ के स्टेट पे। तो अब वो एक तरह से पूरी तरह से एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन पूरा सेंटर बन चुका है, केंद्र बन चुका है ताकत का, पूरी तरह से उसने अपने ताकत का विस्तार कर दिया है। तो अब सिर्फ वो ईस्ट इंडिया कंपनी ना कहला के ब्रिटिश राज कहलाने लगी, क्योंकि अल्टीमेटली वो ब्रिटिश राज को ही सारी रिपोर्टिंग करते थे। इफिशियंसी को इम्प्रूव किया। अब जिसमें फिर इनका जैसे मैंने बताया कि जो हमारे नेटिव्स थे उनको इन्होंने डिवाइड करने की कोशिश की on the basis of race, caste, इन सारी चीज़ों पे लड़ाई लगवाना, ठीक, इन सबको अलग किया। फिर उसके बाद आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि पिट इंडिया एक्ट जो है वो मेजर टर्निंग पॉइंट रहा ब्रिटिश रूल के लिए इंडियन हिस्ट्री में। इसने क्या मदद करी, इसने ब्रिटिश राज को डायरेक्ट अथॉरिटी मिली यहाँ से कि वो अब सत्ता को संभाले और foundation for the future growth of British, और यहाँ से स्टार्ट होता है ब्रिटिश राज का आपका पावर एक्सपेंड होना, जिसकी वजह से आने वाले टाइम में ब्रिटिश राज को और ज़्यादा से ज़्यादा रिवेन्यू कलेक्ट हुआ। और यहाँ से उन्होंने कुछ डेवलपमेंट भी किए, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में, रेल, ये सारी चीज़ों में, सिर्फ और सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए, ठीक।
One of the most important feature of the Pitt India Act was the establishment of Board of Control. जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि जो कंपनी के पॉलिटिकल मिलिट्री अफेयर्स और को देखेंगे पूरी तरह से इनके हाथ में थी अब। फिर उसके बाद आ गया जो बोर्ड ऑफ जो बोर्ड थे उसमें कितने मेंबर्स थे? सिक्स मेंबर्स थे including the secretary of state for India and chancellor of exchequer. The board को था, बोर्ड के अंदर ये, बोर्ड के हाथ में ये पावर थी कि वो गवर्नर जनरल को अपॉइंट कर सके और डिसमिस कर सके। और ये जो मेंबर्स आपके अपॉइंट होते थे डायरेक्ट वो होते थे ब्रिटिश सरकार के द्वारा। And could also issue order to the company officials in India. और जो भी ऑर्डर थे कंपनी ऑफिशियल के एम्बिट में उसको ये कंट्रोल करते थे। तो ये तो रहा आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट, जितने भी फीचर्स थे मैंने बता दिया। फिर चलिए इसके फोर्थ पार्ट पे हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए thank you and never give up on your exams, on your dreams. तो चलिए थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Bye, take care.